Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में आप देखने वाले हैं लेडीज़ पैंट की कटिंग और इसमें मैं आपको एक एक स्टेप बताने वाली हूँ और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ की इजी वे में, सबसे आधा आसान। बहुत सारे फार्मूलाज की वजह से कंफ्यूजन हो जाता है कि पैंट की कटिंग करना बहुत ही मुश्किल है, तो ये बहुत ही ईजी स्टेप में बताने वाली हूँ मैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इंपॉर्टेंट मेज़रमेंट्स क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं, मेज़रमेंट्स देख लेते हैं। तो चलिए एक बार मेज़रमेंट को देख लेते हैं हम। देखिए सबसे पहले मैंने हिप राउंड ले लिया है। तो पैंट बनाने के लिए आपको सबसे पहले हिप राउंड ही चाहिए, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो 36 इंच है मेरा हिप राउंड। 4 इंच लूजिंग ऐड करेंगे, 4 इंच आपको भी लूजिंग ऐड करना है। हो गया 40 इंच, 40 इंच हो गया। अब हम इसको डिवाइड करेंगे 4 से, आपको भी 4 से डिवाइड करना है। 10 इंच आ गया। तो जितना ये 36 इंच जो है ना बिल्कुल फिटेड है, बिल्कुल लूजिंग कुछ भी नहीं। 36 इंच आपको भी ऐसे ही नाप लेना है, हिप राउंड हिप नाप लेना है। उसके बाद 4 इंच लूजिंग ऐड करना और इस तरीके से 10 इंच आपका आ जाएगा। अब देखिए क्रॉच एरिया, क्रॉच एरिया यानी कि आसन का नाप निकालने के लिए भी आपको हिप राउंड ही चाहिए। तो 36 इंच आपका हिप राउंड था और इसको आप डायरेक्ट 4 से भाग कर दें तो ये आ जाएगा आपका 9 और उसमें मैं 2 इंच लूजिंग ऐड कर रही हूँ। अगर आपको आसन थोड़ा और लंबा चाहिए, लूज़ चाहिए, वैसे लूज़ ये भी हो जाएगा बट आपको थोड़ा और लूज़ चाहिए, मोर कंफर्टेबल चाहिए, तो उसको आप 3 इंच भी ऐड कर सकते हो। तो मेरा आ गया 11 इंच। देखिए दोनों में हिप राउंड का इस्तेमाल हुआ है। यहाँ पर 4 इंच लूज लूजिंग ऐड करने के बाद हमने भाग दिया, इसको डायरेक्ट भाग करने के बाद इसने इसमें हमने लूजिंग ऐड किया। ये देखिए पैंट की लेंथ हो गई 35 इंच। जितनी भी आपकी पैंट की लेंथ आपको चाहिए उसको आपको लिख लेना है और वही निशान लगाना है। ये है पैंट की मोहरी का, मोहरी जो हमें बॉटम जो रखना है उसकी चौड़ाई, कितना लूज़ रखना है आपको मोहरी, जितना आपको अच्छा लगे उतना निशान लगा लें। ये आ गया वेस्ट यानी कि कमर का निशान जहाँ पर इलास्टिक लगेगी। तो इलास्टिक जहाँ पे जो कमर है हमारा सत्ताईस इंच है, तो इसके अकॉर्डिंग हम इलास्टिक कट करेंगे। कमर का इसमें हमारा बस इलास्टिक लगाने के लिए ही यूज़ है, बाकी कहीं यूज़ नहीं है। मेन जो है हिप राउंड का जो ही यूज़ है यहाँ पर पैंट बनाने के लिए। तो कुल मिलाकर ये 5 चीज़ें चाहिए हमें पैंट का निशान लगाने के लिए, पैंट की कटिंग और स्टिचिंग करने के लिए। उम्मीद है यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पैंट बनाने के लिए मैंने 2 मीटर फैब्रिक का इस्तेमाल किया है। देखिए 2 मीटर फैब्रिक लिया है मैंने। तो फैब्रिक को हमें क्या करना है, ये लेंथ वाइज फोल्ड है, देखिए इस तरीके से है। तो हमें इसको डबल फोल्ड नहीं करना, ऐसे ही same as it is length wise fold कर लेना है। ये देख सकते हैं आप, टोटल दो मीटर फैब्रिक है। इस तरीके से हमें फैब्रिक को फोल्ड नहीं करना है, ये मैं आपको दिखा दे रही हूँ एक बार। फैब्रिक को हमें लेंथ वाइज ही फोल्ड करना है, ऐसे पूरा खोल लेना है और ऐसे इस तरीके से ऐसे फोल्ड करना है हमें पूरा लेंथ वाइज। ऐसे आप पूरा 2 मीटर फैब्रिक को लंबाई में ऐसे डबल फोल्ड करके ये देखिए ऐसे कर लें, अच्छे से सेट कर लें, इक्वल फैब्रिक को कर लें, कहीं से मुड़ा ना हो, कहीं से सिलवटें ना आ रखी हो। अगर सिलवटें आ रखी हो तो इसको आयरन कर लें आप। और इस तरीके से फोल्ड कर लेने के बाद बाकी हम निशान लगाना शुरू करेंगे। ये देखिए हो गया।
खुला वाला पार्ट मैंने अपनी साइड रखा है क्योंकि अगर फैब्रिक कट कर साइड से निकलेगा तो जॉइंट फैब्रिक निकलेगा। देखिए तो खुला वाला साइड जो है पैंट का, कपड़े का, वो अपनी साइड रखना है हमें। ये हो गया। और सबसे पहले हमें हाफ इंच का निशान लगाना है यहाँ से। ये देखिए ऐसे हाफ इंच का निशान लगा लेंगे यहाँ से और थोड़ा नीचे तक हम लगा लेंगे, बिल्कुल एंड तक नहीं लगाना हमें, थोड़ा नीचे तक हाफ इंच निशान लगा लेना है इस तरह से। ये हो गया, हाफ इंच की मार्जिन देनी है। और उसके बाद अब हमें इलास्टिक के लिए निशान लगाना है। तो इलास्टिक जितनी आपकी चौड़ी है उसके अकॉर्डिंग निशान लगाएंगे। अगर आपकी इलास्टिक डेढ़ इंच की तो आप दो इंच मार्जिन दें, अगर आपकी इलास्टिक एक इंच है तो आप वहाँ पर डेढ़ इंच मार्जिन दें। तो मैं यहाँ पर टोटल दो इंच का मार्जिन दे रही हूँ। इस तरह से रखते हुए दो इंच हम ऊपर से निशान लगा लेंगे इलास्टिक के लिए। तो जितना भी आपकी इलास्टिक का साइज़ है आप नाप लें, उससे हाफ इंच ज़्यादा निशान लगा दें। इलास्टिक का निशान हमने दो इंच लगा लिया है और इसके नीचे से ही हम निशान लगाना शुरू करेंगे। दो इंच जो हमने इलास्टिक का निशान लगाया है इसके नीचे से अब हम पैंट की टोटल लेंथ का निशान लगाएंगे। तो पैंट की टोटल लेंथ मुझे पैंतीस इंच चाहिए, जैसा कि आपने मेरे मेज़रमेंट में देखा। तो पैंतीस इंच में मैं निशान लगा लूँगी। जितना भी आपको पैंट की लेंथ चाहिए उसका निशान लगाएं और उसके बाद इसमें मार्जिन ऐड करें डेढ़ से दो इंच। मैं यहाँ पे मार्जिन दो इंच ऐड कर रही हूँ, पैंतीस इंच और दो इंच मार्जिन नीचे से। तो टोटल हो गया सैंतीस इंच। तो सैंतीस इंच में मैं निशान लगा दे रही हूँ, पैंतीस और दो इंच मार्जिन का। तो इसको भी हम मिला, अभी तक हमने इलास्टिक का निशान लगा लिया है, पैंट की लेंथ का निशान लगा लिया है और उसके बाद मार्जिन के लिए निशान लगा लिया है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे, जो भी एक्स्ट्रा है उसको अलग कर देंगे और इसमें हम पैंट के फ्रंट वाले पार्ट का निशान लगा लेंगे। ये देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक साइड में कर देंगे। अब इसमें हम पैंट के फ्रंट वाले पार्ट का निशान लगाएंगे और अब हमें चाहिए इसमें हिप राउंड। अब तो जो भी हमारा हिप राउंड था, लाइक छत्तीस इंच था हिप राउंड, चार इंच हमने लूजिंग ऐड करा, चालीस हो गया और चार से डिवाइड करा दस इंच आ गया। अब हम दस इंच पे निशान लगाएंगे और जो हमने साइड में हाफ इंच का मार्जिन दिया ना उसको छोड़ते हुए लगाएंगे। ये देखिए दस इंच हो गया। अब हम यहाँ से क्रॉच का निशान लगाएंगे तो क्रॉच हो जाएगा हमारा ग्यारह इंच। ग्यारह इंच में निशान लगा देंगे। छत्तीस को हमने चार से डिवाइड किया, नौ इंच आया, नौ इंच में दो इंच लूजिंग ऐड करा, ग्यारह इंच पे निशान लगा देंगे। ये देखिए, तो अब हम इसको मिला लेंगे। तो इस बॉक्स को हम मिला लेंगे सबसे पहले तो।
और उसके बाद अब हम इसमें क्रॉच का निशान लगाएंगे। ये देखिए हो गया ना, ये हो गया पूरा। यहाँ से अब यहाँ से दो इंच बढ़ाते हुए क्रॉच का निशान लगा लेंगे और यहाँ से इसको हम राउंड कर लेंगे। बीच में से देखिए एक इंच का मैं निशान लगाऊंगी ऐसे और इसको राउंड कर लेंगे। क्रॉच हमने बना लिया है। अब हम इस वाले पार्ट को नापेंगे, जैसे कि दस इंच था ये वाला पार्ट, तो इसका हाफ हो गया पाँच इंच। तो नीचे तक हमें पाँच इंच पे निशान लगा लेना है। ये देखिए हाफ इंच छोड़ते हुए, हाफ इंच को हमें ऐड नहीं करना, साइड के जो किनारे का जो हाफ इंच है ना उसे हमें ऐड नहीं करना, कभी भी ऐड नहीं करना। हमने बस निशान लगाया था। अब नीचे तक हमें फाइव इंच पे निशान लगाते जाना है। जो हमने कमर वाला निशान लगाया था अभी जैसा कि आपने देखा उसी का हाफ नीचे तक। ये देखिए हो गया। अब इस लाइन को हम नीचे तक मिला लेंगे। इस लाइन को बनाने का मकसद यही है कि हम मोहरी का निशान निशान जो है इजीली लगा लें। तो जो भी हमारा मोहरी होगा ना उसका निशान लगाने में आसानी होगा। तो उसको भी देख लेते हैं कैसे आसानी होगा, किस तरीके से लगाना है। तो सबसे पहले आप इस वाले पार्ट को हाफ करके इस तरीके से नीचे तक निशान लगा लेंगे। दस है तो पाँच इंच, जितना भी है उसका हाफ इंच करके निशान लगा लें। ये देखिए फाइव इंच तक हो गया पूरा। नीचे तक मिला दे रही हूँ मैं हाफ इंच वाला निशान, पाँच इंच पूरा हो गया नीचे तक। अब हम मोहरी का मेज़रमेंट देख लेते हैं। मोहरी हमारा छः इंच था, जैसा कि आपने मेज़रमेंट में देखा तो उसका आधा हो गया तीन इंच, तो एक साइड यहाँ पे तीन इंच में निशान लगा दिया। ऐसे ही इसके दूसरे साइड पे तीन इंच पे निशान लगा दिया, टोटल छः इंच हो गए। और अब हमें इसमें लेग शेपर का यूज़ करना है। देखिए यहाँ से थोड़ा सा हमें नीचे से, इस वाले पार्ट से थोड़ा सा नीचे से मेज़रमेंट जब हम लेग शेपर रखेंगे इस तरीके से और निशान लगाएंगे, ये देखिए ऐसे। और इस साइड निशान लगा लेने के बाद नीचे तक, और दूसरी साइड से भी सेम ऐसे ही हम निशान लगा लेंगे। अगर आप चाहते हैं कि बिना लेग शेपर के भी हम Pant ki cutting और stiching करना सीखें तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, मैं उसके लिए भी वीडियो बनाऊंगी। और ये वाली वीडियो आपको कैसी लगी, समझ में आई या नहीं आई, वो भी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए दोनों साइड हमने लेग शेपर का इस्तेमाल करते हुए निशान लगा लिया है और ऊपर तक इसको हम मिला लेंगे। तो फ्रंट पार्ट के लिए तो बिल्कुल रेडी हो चुका है ये। इसकी अब हम कटिंग कर लेते हैं। जितना जितना हमने निशान लगाया बिल्कुल वैसे वैसे कटिंग कर लेना है। तो यहाँ से कट करते हुए जाना है ऊपर तक और किनारे से देखिए इस तरीके से यहाँ पे ऐसे हमें कट कर लेना है। जो साइड का जो हाफ इंच वाला पार्ट है ना ऊपर वाला, उसको हमें कट नहीं करना है। ये देखिए मैं आपको दिखा दे रही हूँ कि कोई डाउट ना रहे, ऐसे कट कर लेना है हमें नीचे तक। इस वाली किनारे को हमें कट नहीं करना है, जो हमने हाफ इंच साइड में लगाया वो stiching में जाएगा और आप stiching में जाएगा। और अगर आप पॉकेट ज्वाइन कर रहे हैं तो पॉकेट बनाने में भी वो हेल्प करेगा। तो देखिए ये हो गया।
तो हमने कटिंग कर लिया और देखिए फैब्रिक देखिए जॉइंट निकला है, इस फैब्रिक को आप इस्तेमाल कर सकते हो। इसीलिए खुले वाले पार्ट को आपको अपनी साइड रखना है। अगर आप जॉइंट फैब्रिक रखोगे, खुले वाले साइड को अपनी साइड रखोगे तो जॉइंट फैब्रिक रहेगा, उसको आप कहीं बाद में भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो बैक पार्ट के लिए देखिए फैब्रिक फिर से लेंथ वाइज हमने रख लिया और खुला वाला साइड मेरी साइड है, ऊपर से फैब्रिक तिरछा है इसलिए मैं इसको बराबर कर ले रही हूँ। और अब हम इसमें इलास्टिक के लिए निशान लगाएंगे दो इंच का इस तरह से, और इन लाइंस को मिला लेंगे। और इसमें एक डाउट रहता है कि बैक वाला पार्ट जो होता है लूज़, मतलब ऊपर की साइड बड़ा कैसे होता है, दो इंच पीछे से बड़ा कैसे होता है, तो वो हम देख लेते हैं। देखिए दो इंच मैंने निशान लगा दिया है इलास्टिक के लिए, पीछे से बैक वाला पार्ट हमें बड़ा रखना ताकि बैठने पर वो खींचे नहीं। तो इसी वाले चीज़ को हमें समझना है इसमें। तो इस तरीके से दो इंच जो हमने निशान लगाया ना, उसके नीचे से हमें पैंट वाले पार्ट को रखना है। देखिए ऊपर से बिल्कुल मिलाते हुए नहीं रखना, नीचे से रखना, दो इंच नीचे से। तो दो इंच एक्स्ट्रा हो गया बैक वाले पार्ट के लिए। इस तरह से सही से बिल्कुल मिलाते हुए नीचे तक रख लेना है। और उसके बाद जो है फ्रंट वाले क्रॉच वाले साइड से हमें निशान लगाना है, पीछे वाले साइड से, मेरे वाले साइड से कोई निशान नहीं लगाना है। तो वो भी देख लेते हैं, दो दो इंच एक्स्ट्रा निशान लगेगा। यहाँ से चाहे तो आप चौक से निशान लगा सकते हैं। देखिए ऊपर वाली साइड से मैंने बढ़ा दिया इसको, और यहाँ से दो इंच निशान लगा लेंगे नीचे तक, यहाँ तक ऐसे बढ़ाते हुए। क्रॉच वाले पार्ट से भी दो इंच, ये देखिए यहाँ से दो इंच, तो इसको यहाँ पूरा नीचे तक दो इंच मिला लेंगे। अगर आपको कम लूज़ चाहिए तो इसको आप कम भी रख सकते हैं, डेढ़ इंच भी कर सकते हैं इसको आप। तो ये मैंने मिला लिया है। देखिए इसको इस तरीके से अब स्केल की हेल्प से इन लाइंस को मिला लेंगे। ऊपर तक मिलाते हुए इसको सीधा कर लिया है हमने। और नीचे यहाँ से देखिए क्रॉच, इस वाले में एक क्रॉच वाला पार्ट बना लेंगे हम राउंड करते हुए। ये देखिए दूसरा राउंड बन गया यहाँ पर, ये दूसरा क्रॉच बैक वाले पार्ट के लिए। और नीचे वाले लाइन को भी मिला लेंगे, चाहे तो आप लेग शेपर के इस्तेमाल कर करके भी बना सकते हैं, सिंपल है। निशान तो लगा हुआ है, डायरेक्ट आप चाहे तो निशान को भी मिला लें, चाहे तो लेग शेपर से भी मिला लें। तो ये हो गया बैक वाले पार्ट के लिए जो भी हमें एक्स्ट्रा निशान लगाना था, सिर्फ इतना ही था। दो दो इंच मैंने पूरे में एक्स्ट्रा बढ़ा दिया है बस, और निशान लगा दिया है। और अब हमें बैक वाले पार्ट के लिए निशान लगाना, देखिए क्रॉच वाला जो पार्ट है ना, हमें ध्यान रखना है, इसमें गलती नहीं करना है। क्रॉच वाले पार्ट को हमें देखिए ऐसे रखना है, तिरछा निशान लगाना है। क्रॉच वाले पार्ट पे हाई रखना है और उसके उल्टे वाले साइड में लो रखना है। इस तरीके से रखते हुए तिरछा निशान लगा लेंगे और इसको कट कर लेंगे। जो भी हमने मेज़रमेंट लगाया है वो पूरा हम अब इस पर रखते बिल्कुल same as it is cut कर लेंगे। यहाँ से शुरू करती हूँ मैं कट करना इसको।
बैक और फ्रंट दोनों पार्ट की कटिंग हो चुकी है। निशान किस तरीके से लगाना है सारे फार्मूलाज मैंने आपको बता दिया है, अच्छे से आपको उम्मीद है समझ में आ गया होगा। अब इसमें रह गया है हमारा पॉकेट की कटिंग, तो वो भी देख लेते हैं। और सबसे पहले हमें देखना है कि पॉकेट के लिए निशान किस तरीके से लगाएं। तो देखिए ये हमारा बैक पार्ट हो गया और फ्रंट और बैक दोनों हो गया। मैंने दोनों पे लिख भी दिया है कि फ्रंट बैक कौन कौन सा है। तो सबसे पहले हमें फ्रंट वाला पार्ट ले लेना है और फ्रंट वाले पार्ट पे हमें निशान लगाना है। तो देखिए फ्रंट वाला पार्ट मैंने ले लिया है। तो इस वाले पार्ट में हमें पॉकेट लगाना है। तो देखिए यहाँ पे इलास्टिक के लिए हमने दो इंच का निशान लगाया था, तो नीचे से भी दो इंच का निशान लगा लेंगे। जितना भी आप इलास्टिक के लिए निशान लगाओगे ना, उतना ही आपको नीचे भी निशान लगाना है हमेशा जब भी पॉकेट बनाएं आप। ये देखिए इस तरीके से जितना भी आपको पॉकेट जितना बनाना, जो भी बनाना है, तो जितना आपका इलास्टिक का निशान आपने लगाया होगा उतना ही आप नीचे निशान लगाएं। और उसके बाद यहाँ से मैं 5.5 इंच का निशान लगा रही हूँ पॉकेट हैंड इंसर्ट करने के लिए, साढ़े पाँच इंच। और अब हमें पॉकेट वाला फैब्रिक लेना है, इसकी लंबाई और चौड़ाई देख लेते हैं कितना है। ये देखिए खुला वाला पार्ट जो है मेरी साइड है, इस तरह से है। तो इसकी चौड़ाई जो है सात इंच है, लंबाई जो है तेरह इंच है। ऊपर से सबसे पहले मैं एक इंच का मार्जिन दे रही हूँ और यहाँ से हैंड इंसर्ट करने के लिए 5.5 का पॉकेट पे भी निशान लगाएंगे और हाफ इंच का देखिए मार्जिन दे दिया है मैंने, 5.5 का निशान लगा लिया है और यहाँ से हाफ इंच का पूरा नीचे तक निशान लगा लेंगे। जितना हमने पैंट में हैंड इंसर्ट करने के लिए, हाथ डालने के लिए लंबाई का निशान लगाया साढ़े पाँच इंच, पॉकेट में भी साढ़े पाँच इंच मैंने निशान लगा। देखिए बिल्कुल बराबर है, एक बराबर है बिल्कुल, इस तरह से रहेगा बिल्कुल एक बराबर ऊपर नीचे बिल्कुल। और अब हमें क्या करना है, इसमें नीचे से इसको शेप देना है, राउंड शेप। तो यहाँ से मैं हल्का सा इसको राउंड शेप दे दे रही हूँ। तो ये हमारा पॉकेट की कटिंग हो चुका है। उम्मीद है आपको यहाँ तक वीडियो अच्छे समझ में आ गया होगा। Pant ki cutting, पॉकेट की कटिंग, स्टिचिंग आप इसके नेक्स्ट video.